Hello guys, welcome back to my YouTube channel. जैसे कि हमने Chemical Control and Coordination का चैप्टर है वो पूरा का पूरा डिस्कस कर लिया है। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके ज़रूर देख सकते हो, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। तो आज हम इस video में उस टॉपिक से रिलेटेड या उस चैप्टर से रिलेटेड MCQ डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। First question, in a dog fish parathyroid is absent. तो आपने याद रखना है कि जो डॉग फिश में पैराथायरॉयड एब्सेंट होता है ग्लैंड। नेक्स्ट है which gland in a mammal is lying in a sella turcica of a skull. Skull में कौन सा ग्लैंड प्रेजेंट होता है? देखो pineal, hypothalamus, pituitary gland and adrenal. तो इसमें आंसर आएगा पिट्यूटरी ग्लैंड प्रेजेंट होता है स्कल में। तो स्कल में भी कहाँ? सीला टर्किका में। नेक्स्ट है melanocyte stimulating hormone is produce by, ये भी आपको पता है मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन कहाँ प्रोड्यूस होता है? ये प्रोड्यूस करता है पिट्यूटरी ग्लैंड में ही प्रोड्यूस है। लेकिन पिट्यूटरी ग्लैंड में तीन पार्ट होते हैं, एंटीरियर, पोस्टीरियर एंड इंटरमीडिएट। तो ये जो मेलानोसाइट है वो intermediate lobe of pituitary gland में सक्रीट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है hormone produce by the alpha cell of islet of Langerhans is. अब देखो ये भी मैंने आपको पढ़ाया हुआ है, जो पेनक्रियाज है, पेनक्रियाज में तीन सेल्स, सेल्स होते हैं, alpha cells, beta cells and delta cell. Alpha cells क्या प्रोड्यूस करते हैं? ग्लूकागोन। बीटा सेल प्रोड्यूस करते हैं इंसुलिन एंड जो डेल्टा सेल्स है वो प्रोड्यूस करते हैं सोमैटोस्टैटिन। तो इसमें क्वेश्चन में सीधा ही आपको आंसर याद होना चाहिए कि डेल्टा सेल क्या प्रोड्यूस करते हैं। तो आप ऑप्शन में देख सकते हो insulin, somatostatin and glucagon and secretin. तो इसमें आंसर क्या आएगा? ग्लूकागोन। नेक्स्ट क्वेश्चन है insulin is the secretion of, किसकी सक्रीशन है अभी बताए? बीटा सेल की सक्रीशन है of the islet of Langerhans cell, जो कहाँ प्रेजेंट होते हैं? पेनक्रियाज में। नेक्स्ट क्वेश्चन है mark the gonadotropin secreted by the anterior pituitary. जो anterior lobe of pituitary gland है वो कौन से हार्मोन सक्रीट करते हैं? उस उनमें से एक गोनाडोट्रोफिन हार्मोन भी आता है। तो ये गोनाडोट्रोफिन हार्मोन के आगे फर्दर कौन कौन से हार्मोन सक्रीट करते हैं वो ऑप्शन में जैसे रिलैक्सिन एंड प्रोलैक्टिन। तो ये आपको पता है ये कौन सक्रीट करता है? Relaxin and prolactin. जो रिलैक्सिन हार्मोन है वो तो गोनाड्स सक्रीट करते हैं एंड प्रोलैक्टिन ये एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड सक्रीट करता है।
नेक्स्ट है F S H follicle stimulating hormone, L H H luteinizing hormone, ये दोनों हार्मोन सक्रीट होते हैं गोनाडोट्रोफिन से, तो आपने याद रखना है गोनाडोट्रोफिन, तो इसका ऑप्शन ये हो गया। नेक्स्ट ऑप्शन भी हम देख सकते हैं कि ये भी पता है आपको एस्ट्रोजन भी गोनाडो गोनड से सक्रीट होता है, ये भी एस्ट्रोजन एंड टेस्टोस्टेरोन ये भी गोनड से सक्रीट होता है। तो कौन से दो हार्मोन हुए, F S H and L H hormone that are secreted by gonadotropin. Next question है continuous secretion of milk is control by, continuous secretion कौन कंट्रोल कर रहा है, oxytocin, insulin, prolactin and estrogen. देखो इंसुलिन का काम तो ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करना है, ऑक्सीटॉक्सिन का क्या काम होता है, सक्रीशन, मिल्क की सक्रीशन करना, लेकिन प्रोलैक्टिन का काम होता है प्रोड्यूस करना। अगर प्रोड्यूस होगा मिल्क तभी तो उसकी कंटिन्यू सक्रीशन होगी, तो इसका आंसर प्रोलैक्टिन ही आएगा। आपने कंफ्यूज नहीं होना। वैसे तो प्रोडक्शन कौन करता है आपको पता है, ऑक्सीटोसिन करेगा, लेकिन कंटिन्यू यहाँ पे लिखा है तो कंटिन्यू कब होगा, जब उसकी कंटिन्यू प्रोडक्शन होगी, तो इसका आंसर प्रोलैक्टिन आएगा। तो एस्ट्रोजन का तो अपना काम है, इसने फीमेल के जितने भी सेक्स ऑर्गन्स की फॉर्मेशन करना है या जितने भी उसके करैक्टर्स होते हैं फीमेल के उसकी फॉर्मेशन करना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है hormone required for the implantation of embryo to the uterus is. अब कौन सा हार्मोन हेल्प करता है एम्ब्रियो को यूट्रस के साथ जोड़ने में, तो आप ऑप्शन में जैसे देख सकते हो कोरियोनिक गोनाडोट्रोफिन ये नहीं हो सकता, एस्ट्रोजन मैंने आपको बताया था ये फीमेल के करेक्टर को शो करता है, जो एड्रीनल ग्लैंड है ये तो स्ट्रेस हार्मोन है, तो अब हमारे पास एक ही ऑप्शन बनता है जो है प्रोजेस्ट्रोन हार्मोन है जो हेल्प करता है एम्ब्रियो को यूट्रस के साथ जोड़ने में। नेक्स्ट है basal metabolic rate is under control of, ये भी आपको मैंने करवाया हुआ है, ये जब हमने हार्मोन थायरॉक्सिन करवाया था उस टाइम मैंने आपको इसके सारे जो फंक्शन थे थायरॉक्सिन हार्मोन के बताया था कि जो थायरॉक्सिन हार्मोन है वो मेटाबॉलिक रेट को कंट्रोल करने में हेल्प करता है। जो पैरा हार्मोन है वो तो कैल्शियम के फॉर्मेशन को या कैल्शियम की कंसंट्रेशन को बढ़ाने में हेल्प करता है। मिनरल कॉर्टिकॉइड तो अपना एल्डोस्टेरोन जो हार्मोन है उसको सिक्रेट करता है, जो एन ए सी एल की कंसंट्रेशन को मेंटेन करने में हेल्प करता है। ग्लूकोकॉर्टिकॉइड तो अपना अलग काम करता है, जो आगे कोर्टिसोल या कोर्टिसोन या कोर्टी या कोर्टिकोस्टेरोन ये हार्मोन सिक्रेट करता है, जो आगे अपना फर्दर काम करते हैं, मीन्स कार्बोहाइड्रेट की ज़्यादा ही सिंथेसिस करने में हेल्प करता है। तो आपका ऑप्शन हुआ थायरॉक्सिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है which neuro hormone inhibit the secretion of growth hormone from the anterior pituitary gland, कि कौन सा हार्मोन है जो ग्रोथ हार्मोन को सप्रेस करता है, ग्रोथ हार्मोन की जो सिक्रीशन है उसको सप्रेस करता है। देखो फर्स्ट ऑप्शन है एड्रेनालाइन, ये तो हो नहीं सकता क्योंकि इसका काम तो स्ट्रेस हार्मोन है ये। नेक्स्ट ऑप्शन है सोमैटोस्टैटिन, जो सोमैटोस्टैटिन होता है वो हेल्प करता है जो ग्रोथ हार्मोन है उसको रिप्रेस करने में, कि अब तूने ज़्यादा सिक्रीट नहीं होना, उसकी जो सिक्रीशन है उसको इनहिबिट करने में हेल्प करता है। नेक्स्ट तो थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन है, ये तो अपना सो ये तो स्टिमुलेट करता है ग्रोथ को। तो नेक्स्ट जैसे एड्रीनोकोर्टिक कॉर्टिकोट्रोफिन, एड्रीनोकॉर्टिकोट्रोफिन तो एड्रीनल ग्लैंड को स्टिमुलेट करता है ताकि वो अपने हार्मोन्स को सिक्रीट कर सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of following set of hormone have synergistic effect. अब सिनर्जिस्टिक इफेक्ट क्या होता है? सिनर्जिस्टिक इफेक्ट का मतलब होता है interaction between the two hormones, कि दो हार्मोन के बीच में ऐसी इंट्रैक्शन होनी है कि एक दूसरे के लिए वो काम करे, कि एक दूसरे के बिना वो काम नहीं कर सकते हैं। तो आप जैसे देख सकते हो इसमें ऑप्शन सीधा ही आपको पता है कि प्रोलैक्टिन एंड ऑक्सीटोसिन, ये दोनों हार्मोन मिल्क की प्रोडक्शन एंड सिक्रीशन करते हैं। अगर मिल्क पहले प्रोड्यूस होगा तभी तो वो सिक्रीट होगा, ये दोनों एक दूसरे के बिना काम तो नहीं कर सकते। अगर प्रोड्यूस हो गए तो सिक्रीट ही नहीं हो तो उसका क्या फायदा हुआ। जहाँ सिक्रीट होना है तो उसने पहले प्रोड्यूस भी तो होना है। तो ये दोनों हार्मोन क्या करते हैं, सिनर्जिस्टिक इफेक्ट को शो करते हैं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आपने ये ध्यान रखना है कि कौन से दो हार्मोन जो सिनर्जिस्टिक इफेक्ट को शो करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है blood pressure is under control of adrenal gland, thyroid, thyroid gland, pituitary gland या एल्डोस्टेरोन। तो यहाँ पे पूछा है कि ब्लड प्रेशर किसके अंडर कंट्रोल होता है। अब जो ब्लड प्रेशर है तो इसमें दो ऑप्शन ये दोनों आ सकते हैं, एड्रीनल भी एल्डोस्टेरोन, क्योंकि एड्रीनल ग्लैंड ही एल्डोस्टेरोन को प्रोड्यूस करता है। जो एल्डोस्टेरोन है वही आगे ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में हेल्प करता है। तो इसका दोनों ही आ सकता है answer, L adrenal and aldosterone. Next question है क्रीटिनिज्म इज, नेक्स्ट क्वेश्चन है cretinism is due to the deficiency of. अब देखो क्रीटिनिज्म किसकी डेफिशिएंसी से होता है, थायराइड ग्लैंड की डेफिशिएंसी। ये मैंने आपको अच्छे से सारे डिसऑर्डर्स करवाए हैं, तो आप प्लीज वीडियोस को जाके देख सकते हो। अब जो क्रिटिनिज्म है वो इन्फेंट्स मीन्स बच्चों में होता है। जब बच्चों में थायरोक्सिन जो हार्मोन है उसकी कमी हो जाए उस टाइम ये डिजीज या डिसऑर्डर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्पर्मेटोजेनेसिस इज स्टिमुलेटेड बाय, जो स्पर्मेटोजेनेसिस है वो एफ एस एच हार्मोन से स्टिमुलेट होती है, क्योंकि जो एफ एस एच है उसके दो काम है। देखो आप याद रखोगे कि इसने मेल में तो स्पर्मेटोजेनेसिस को कंट्रोल करना है, फीमेल में इसने क्या करना है, ओवरियन फॉलिकल की प्रोडक्शन करनी है ताकि वो आगे जाके एस्ट्रोजन जो फीमेल सेक्स हार्मोन है उसकी उसकी प्रोडक्शन कर पाए।
नेक्स्ट जैसे L S H L H का काम क्या है? एल एच का काम होता है मेल में। पहले तो इसने लीडिंग सेल को स्टिमुलेट करना है ताकि मेल सेक्स हार्मोन प्रोड्यूस हो सके, और फीमेल में इसने क्या करना है? ओवुलेशन को स्टिमुलेट करना है ताकि जो ओवम है वो ओवरी से निकल के फैलोपियन ट्यूब तक आ सके। तो इसके दोनों आपने फंक्शन याद रखना है। एडीएच का काम तो आपको पता ही है, ये रीअब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर करता है, और ए सी टी एच का काम होता है ये एड्रीनल ग्लैंड को स्टिमुलेट, स्टिमुलेट करना। नेक्स्ट है लार्जेस्ट एंडोक्राइन ग्लैंड कौन सा है? लार्जेस्ट है थायराइड, ये भी आपको मैंने करवाया हुआ है कि thyroid is the largest endocrine gland. Next है केमिकली हार्मोन्स आर, हार्मोन्स क्या होते हैं? Amino acid, fatty acid, protein या प्रोटीन एंड स्टीरॉयड। तो जो केमिकली हार्मोन्स होते हैं प्रोटीन भी हो सकते हैं एंड स्टीरॉयड्स भी हो सकते हैं। नेक्स्ट है hormone that promote the cell division and the protein synthesis and growth of a bone, कौन सा हार्मोन हेल्प करता है? तो आपने सीधा ही याद रखना है इसमें somatostatin. Which of following organ does not produce hormone, कौन सा ऑर्गन है जो हार्मोन को प्रोड्यूस नहीं करता है? देखो किडनी भी प्रोड्यूस करती है रेनिन। नेक्स्ट है ओवरी, ओवरी भी प्रोड्यूस करती है एस्ट्रोजन। नेक्स्ट है पेनक्रियास, पेनक्रियास भी अपने हार्मोन्स को लाइक ग्लूकागोन या इंसुलिन या सोमैटोस्टेटिन ये प्रोड्यूस करते हैं। स्प्लीन ही ऐसा ऑर्गन है जो कोई भी हार्मोन को प्रोड्यूस नहीं करता है। नेक्स्ट है point out the odd one, कौन सा इनमें से ऑड वन है? फर्स्ट जैसे प्रोलैक्टिन, एड्रीनोकॉर्टिकोट्रोपिन एंड गैमीटोकाइनेटिक्स, ये तीनों हार्मोन्स है वो पिट्यूटरी ग्लैंड के इंटीरियर लोब से सक्रीट होते हैं। जो वैसोप्रेसिन ही ऐसा हार्मोन है तीनों में जो पिट्यूटरी ग्लैंड का पोस्टीरियर लोब लोब है वहां से सक्रीट होते हैं। तो इसमें और कौन सा हुआ? वैसोप्रेसिन। नेक्स्ट है pituitary gland is under control of, ये भी मैंने आपको बताया हुआ है कि पिट्यूटरी ग्लैंड को कंट्रोल करने वाला कौन होता है? हाइपोथैलेमस। जो हाइपोथैलेमस है वो ग्रेट मास्टर होता है कि सबसे ग्रेट काम करने वाला कौन है? हाइपोथैलेमस। उससे नीचे होता है पिट्यूटरी ग्लैंड जिसे हम मास्टर एंडोक्राइन ग्लैंड भी कहते हैं। ये सुप्रीम मास्टर एंडोक्राइन ग्लैंड है। नेक्स्ट है which of following gland is associated with the consumption of iodinized salt. Iodinized salt की कंजप्शन करने में कौन सा हार्मोन या ग्लैंड एसोसिएटेड है? ओवरी बिल्कुल भी नहीं, थाइमस भी नहीं है इसमें, और पिट्यूटरी ग्लैंड भी नहीं है। थायराइड ही आयोडीनस सॉल्ट या आयोडीन की प्रोडक्शन करने में हेल्प करता है। नेक्स्ट है which one of following hormone is anti inflammatory, ये भी मैंने आपको करवाया हुआ है। एंटी इंफ्लामेटरी हार्मोन कहाँ से सिक्रीट होता है? देखो एपिनेफ्रिन, एपिनेफ्रिन से नहीं होता है। नेक्स्ट ऑप्शन है मिनरल कॉर्टिकॉइड, मिनरल कॉर्टिकॉइड से तो एल्डोस्टेरोन हार्मोन सिक्रीट होता है जो आके एनएसीएल की प्रोडक्शन या उसकी रीअब्जॉर्प्शन करने में हेल्प करता है। नॉन एड्रिनल ग्लैंड तो ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में करता है under the normal condition. Glucocorticoid ही ऐसा हार्मोन है जो cortisol, cortisone and corticosterone hormone को प्रोड्यूस करता है। उसमें जो कॉर्टिसोल है वो एक्ट एज ए इंफ्लामेटरी का काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है mark the non gonadal hormone. Non gonadal hormone कौन सा है? देखो एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरोन एंड स्टीरोन, ये तीनों ही गोनेड्स के थ्रू प्रोड्यूस होते हैं। फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन तो पिट्यूटरी ग्लैंड प्रोड्यूस करता है। तो आपने सही ऑप्शन को कैसे ढूंढना है कि आपने जितने भी रिमेनिंग ऑप्शंस होते हैं उनको निग्लेक्ट कर दो। आपको पता ही है कि जो एस्ट्रोजन या प्रोजेस्टेरोन या टेस्टोस्टेरोन है ये तो गोनेड्स के ही होते हैं। जो फॉलिकल स्टिमुलेटिंग है वही एक ऐसा हार्मोन है जो पिट्यूटरी ग्लैंड से प्रोड्यूस हो रहा है। नेक्स्ट है which hormone is produce more in dark condition. Dark condition में तो मिलेनोटोनिन ही प्रोड्यूस होता है। मार्क द हेट्रोक्राइन ग्लैंड, ये भी आपको पता ही हेट्रोक्राइन ग्लैंड क्या होता है, एक ही है पेनक्रियास जो एंडोक्राइन और एक्सोक्राइन दोनों का काम करता है, तो इसका ऑप्शन आएगा right answer is pancreas. Next है diabetes insipidus is due to, ये भी मैंने आपको बताया कि डायबिटीज दो टाइप की होती है, डायबिटीज इंसिपिडस एक होती है डायबिटीज मिलिटस। तो जो डायबिटीज मिलिटस होती है वो इंसुलिन की कमी से होती है, जो डायबिटीज इंसिपिडस होती है वो वैसोप्रेसिन जो हार्मोन है या हम एडीएच हार्मोन की हाइपोसेक्रीशन मीन्स जब उसकी डेफिशिएंसी हो जाए उस टाइम ये वाली डायबिटीज होती है डायबिटीज इंसिपिडस, जिसकी वजह से जो वाटर की ऑब्जॉर्प्शन है, रीअब्जॉर्प्शन है, उसमें कमी आ जाती है और यूरिन ज़्यादा पास आउट होने लगता है। नेक्स्ट है एंडोक्राइन ग्लैंड्स आर, तो एंडोक्राइन ग्लैंड्स क्या होते हैं ये आपको बिना ऑप्शन देखे ही आ जाना चाहिए, पढ़े ही आ जाना चाहिए कि ये एंडोक्राइन ग्लैंड्स डक्टलेस ग्लैंड होते हैं जो अपनी सक्रीशन को डायरेक्टली ही ब्लड में पोर करते हैं या सक्रीट करते हैं। तो ये थे MCQ that are related to the endocrine gland कह सकते हो, या फिर आप Chemical Control and Coordination के चैप्टर में से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो मैंने आपको करवा दिए हैं, करवा दिए हैं। और मेरी वीडियो को प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर किया कीजिए ताकि मैं और MCQ से रिलेटेड वीडियोस लेके आऊँ। Thank you so much.